एक बार की बात है, एक घने जंगल में एक बड़ा सा नाग रहता था। चिड़ियाओं के अंडे, मेढक तथा छिपकलियों जैसे छोटे जीव जंतुओं को खाकर वह अपना पेट भरता था। रात भर वह अपने भोजन की तलाश में रहता और दिन निकलने पर अपने बिल में जाकर सो जाता। धीरे धीरे वह मोटा होता गया। हालात ये हो गए कि बिल के अंदर बाहर आना जाना भी दूभर हो गया। आखिरकार उसने उस बिल को छोड़कर एक विशाल पेड़ के नीचे रहने की सोची, लेकिन वहीं पेड़ की जड़ में चींटियों की बांबी थी और उनके साथ रहना नाग के लिए असंभव था। इसलिए वह नाग उन चींटियों की बांबी के निकट जाकर बोला, मैं सर्पराज नाग हूँ, इस जंगल का राजा। मैं तुम चींटियों को आदेश देता हूँ कि यह जगह छोड़कर चले जाओ। वहाँ और भी जानवर थे। उस भयानक सांप को देखकर डर गए और जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। लेकिन चींटियों ने नाग की इस धमकी पर कोई ध्यान न दिया। वे पहले की तरह ही अपने काम काज में जुटी रहीं। नाग ने जब यह देखा तो उसके क्रोध का पारवार न रहा। वह गुस्से में भरकर उनकी बांबी के पास जा पहुंचा। यह देखकर हजारों चींटियां उस बांबी से निकल पड़ीं और नाग से लिपटकर उसके शरीर को काटने लगीं। उनके कंटीले डंकों से परेशान होकर नाग बिलबिलाने लगा। उसकी पीड़ा असहनीय हो चली थी और शरीर पर घाव होने लगे थे। नाग ने चींटियों को हटाने की बहुत कोशिश की, लेकिन असफल रहा। कुछ ही देर में उसने वहीं तड़प तड़प जान दे दी। इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है, बुद्धि से काम लेने पर शक्तिशाली शत्रु को भी परास्त किया जा सकता है।